नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको धान की टॉप थ्री हाइब्रिड वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों, आज हम आपको धान की जो तीन हाइब्रिड वैरायटी के बारे में बताने वाले हैं, यह सभी वैरायटी बायर कंपनी की है। किसान भाइयों, बायर कंपनी धान की एक बहुत ही अच्छी कंपनी है जो धान के अच्छी क्वालिटी के बीज किसानों के लिए उपलब्ध कराती है। आज हम उसी कंपनी द्वारा जो तीन सबसे बेहतरीन वैरायटी दी गई है किसानों के लिए, जिनका रिजल्ट अच्छा निकल के आया है, उन्हीं के बारे में आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आज की हमारी जो यह तीनों वैरायटियाँ हैं, ये लगभग बहुत ही कम दिनों में तैयार हो जाती हैं, अधिक मात्रा में उत्पादन देती हैं और एक बाल में अधिक मात्रा में दाने लगते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो, जिसमें आज हम आपको धान की तीन सबसे बेहतरीन हाइब्रिड वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की पहली वैरायटी है उसका नाम है एराइज बोल्ड। दोस्तों, यह एक मिड अर्ली ड्यूरेशन वाली धान की हाइब्रिड वैरायटी है जो 120 से 125 दिन में तैयार हो जाती है। आप इसकी कटाई 120 से 125 दिन के अंदर कभी भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आप इस वैरायटी की बेरन जो है वो आप 20 मई के बाद कभी भी डाल सकते हैं और बेरन डालने के 25 से 30 दिन बाद आप इसकी रोपाई अपने खेतों में कर सकते हैं। दोस्तों, बेरन डालने के बाद यह 80 से 90 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। जैसे कि आप बेरन डाले हैं, बेरन आपकी 25 से 30 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। तो अब बेरन की जब आप रोपाई कर देंगे खेतों में तो यह वैरायटी अब आपका तीन महीने का समय और लेती है और उसके बाद ये आसानी से तैयार हो जाती है। दोस्तों, इस वैरायटी में आपको अधिक मात्रा में उत्पादन देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें एक खास बात होती है कि यह वैरायटी मार्केट में जो अन्य वैरायटी उपलब्ध है 120 से 125 दिन की, उनकी तुलना में आपको 15 से 20 परसेंट अधिक उत्पादन निकाल कर देती है। दूसरा दोस्तों, इस वैरायटी में जो हमारे रोग लगते हैं उनके प्रति जो प्रतिरोधक क्षमता होती है, सहनशीलता होती है, वह अधिक मात्रा में देखी जाती है। इसके अलावा दोस्तों, आप इस वैरायटी का इस्तेमाल धान की या वैरायटी का इस्तेमाल पोहा बनाने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों, पोहा एक ऐसी हमारे उत्तर भारत में एक ऐसी जो खाने की डिश है जो अक्सर हर घरों में बनती है नाश्ते के तौर पर। तो यह वैरायटी धान की जो है वह पोहा बनाने के लिए बहुत ही अच्छी बताई गई है, कंपनी द्वारा ये रिकमेंड किया गया है कि आप इससे अच्छी क्वालिटी का पोहा बना सकते हैं। दूसरा, यह वैरायटी दोस्तों बहुत ही कम समय में पक जाती है। हमारा चावल जो होगा वो बहुत ही कम समय में पक जाता है, खिला खिला होता है, खाने में स्वादिष्ट होता है और इसमें एरोमेटिक खुशबू आती है, यानी इसमें दोस्तों महक भी आती है। इसकी दोस्तों ये जो बाल होती है वह लंबी होती है। बाल इसकी आपको 25 से 30 सेंटीमीटर लंबी बाल देखने को मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों एक बाल में आपको कम से कम 280 से 300 दाने देखने को मिलते हैं। उसके अलावा दोस्तों आपको एक पेड़ में कम से कम इसमें 15 से 20 कल्ले देखने को मिलेंगे। हर कल्लों में आपको अधिक मात्रा में बालें देखने को मिलेंगी और हर बालों में आपको 280 से लेकर 300 दाने तक देखने को मिल जाते हैं। आप दोस्तों इस वैरायटी की बुआई उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, गुजरात और दोस्तों हमारे जो अन्य राज्य हैं उन सभी राज्यों में कर सकते हैं। साउथ में भी दोस्तों आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। यह वैरायटी बहुत ही अच्छी है क्योंकि कम दिनों में यह तैयार रहती है और अधिक उत्पादन देती है। किसान भाइयों, आज के हमारी जो धान की दूसरी हाइब्रिड वैरायटी है उसका नाम है अराइज एजेड चौरासी तैंतीस डी टी। दोस्तों धान की यह वैरायटी एक न्यू जनरेशन वाली हाइब्रिड वैरायटी है जिसमें आपको इनोवेटिव डुअल ट्रेड टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है। इसके अलावा दोस्तों धान की यह एक ऐसी पहली वैरायटी है जिसमें आपको बी पी एच और B L B, brown plant hopper और बैक्टीरियल लीफ ब्लास्ट दोनों के प्रति सहनशीलता और प्रतिरोधक क्षमता देखने को मिलती है। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि इस वैरायटी में आपको ना ब्राउन प्लांट हॉपर और बैक्टीरियल लीफ ब्लास्ट जो हमारा बी एल बी रोग होता है या दोनों की लगने की संभावना बिल्कुल बहुत ही कम होती है, ना के बराबर होती है और नहीं लगता है। लेकिन दोस्तों यह वैरायटी जो है ये एक मिड ड्यूरेशन वाली वैरायटी है जो 130 से 135 दिन के अंदर तैयार हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों इसका जो दाना होता है वह मीडियम साइज़ का होता है, खाने में अच्छा होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कि इस वैरायटी में कितने कल्ले निकलते हैं तो इसमें high number of productive trailer देखने को मिलता है। पर प्लांट आपको इसमें 15 से 25 कल्ले देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों आपका जो खेत रहेगा अगर वो अच्छी क्वालिटी का मजबूत खेत है तो आपको अधिक टेलरिंग देखने को, और उसके अलावा दोस्तों यदि आपने समय से इसमें खाद, जो खाद प्रबंधन होता है, समय समय पर आप इसमें खाद डालेंगे। बेरन जब आप नर्सरी डाले हैं तब भी आपको समय से सही से खाद मात्रा में लेकर नर्सरी डालनी है। जब आप रोपाई कर रहे हैं तब भी आपको समय से और पर्याप्त मात्रा में खाद डालनी है, तब आपको अधिक मात्रा में कल्ले देखने को मिलेंगे, अच्छा सा फुटाव देखने को मिलेगा और अधिक बालियां देखने को मिलेगी, बालियों में अधिक दाने भी देखने को मिलेंगे। सारी चीज़ें आप किस तरीके से खेती करते हैं इस पर निर्भर करती है। अगर आप अच्छे ढंग से खेती करेंगे तो आपको अच्छा उत्पादन देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों इसमें जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक पौधे में आपको 15 से 20 कल्ले 25 कल्ले देखने को मिलेंगे और एक बाल में आपको इसमें 250 से 300 दाने 310 दाने देखने को मिलते हैं। दोस्तों धान की यह वैरायटी आपको अधिक उत्पादन देती है और इसकी आप दोस्तों खेती भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। आप 20 मई के बाद दोस्तों इसकी बेरन डाल दीजिए, इसकी बेरन आपकी 30 दिन में तैयार हो जाएगी। बेरन डालने के बाद आप इसकी अपने खेतों में रोपाई कर दीजिए और जब आप खेतों में आप इसकी रोपाई कर देंगे तो या बेरन डालने के अगले जो आपके 100 दिन होंगे या 110 दिन होंगे उसके अंदर ये तैयार हो जाएगी। मोटा मोटा मान के चलिए तो अगले 4 महीने के अंदर बेरन डाल की रोपाई करने के बाद ये तैयार हो जाएगी और आप इसकी कटाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की तीसरी और आखिरी वैरायटी है दोस्तों उसका नाम है एराइज ए जेड पैंसठ जीरो आठ। दोस्तों धान की यह वैरायटी बहुत ही कम दिनों में तैयार होने वाली वैरायटी है। अभी तक हमने आपको जो धान की दो हाइब्रिड वैरायटी बताया है उन सभी में से सबसे कम दिनों में तैयार होने वाली जो वैरायटी है वह यही है।
दोस्तों, इस वैरायटी को बताने का जो हमारा मकसद है वह यह है कि जो भी किसान भाई dhan ki kheti करने के बाद अगेती फसल जो रबी में लगाई जाती है, जैसे कि सरसों, मटर, गेहूं और भी अन्य सब्जी की फसलें, पालक, सोया, मेथी जो भी लगाना चाहते हैं ठंडी के लिए, आप उसको लगा सकते हैं और मार्केट में जल्दी से जल्दी बेच सकते हैं। दोस्तों, यह उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही परफेक्ट वैरायटी है जो धान की भी फसल लेना चाहते हैं और अगेती सरसों और गेहूं की फसल भी लेना चाहते हैं, तो वो किसान भाई इस वैरायटी को ज़रूर लगाएं, क्योंकि दोस्तों यह वैरायटी बहुत ही अर्ली ड्यूरेशन वाली वैरायटी है जो बहुत ही कम दिन में मैच्योर हो जाती है कटाई के लिए। दोस्तों, यह वैरायटी में एक खास बात यह होती है कि अक्सर देखा गया है जो कम दिन की वैरायटी होती है, जो जल्दी तैयार होती है, उसमें उत्पादन कम होता है। ये आपने महसूस किया होगा, नहीं जानते हैं तो मैं आपको ये जानकारी दे दे रहा हूँ कि जो भी वैरायटी धान की या कोई भी वैरायटी हो जो कम दिन में तैयार होती है उसका उत्पादन कम होता है, ये अक्सर देखा गया है। लेकिन इस वैरायटी में एक खास बात है कि यह वैरायटी कम दिन में पक जाती है और उत्पादन भी ज़्यादा देती है। यह वैरायटी आपको 20 से 25 परसेंट अधिक उत्पादन देती है जो मार्केट में अन्य वैरायटियां हैं सेम डेज की, यानी जो अन्य वैरायटी 110 से 115 दिन में तैयार होती है उनकी तुलना में यह वैरायटी आपको अधिक उत्पादन निकाल कर देती है। दोस्तों, इस वैरायटी के जो जो दाने होते हैं वह लॉन्ग सिलेंडर ग्रेन होते हैं, लंबे होते हैं, यानी इसका जो धान होता है वह लंबा होता है और दोस्तों मीडियम साइज़ का होता है, बहुत मोटा नहीं होता, पतला होता है। गुड कुकिंग क्वालिटी, इसमें जो कुकिंग क्वालिटी है वो अच्छी, यानी ये बहुत ही अच्छी तरीके से पक जाता है, एरोमेटिक होता है, इसमें खुशबू आती है। लेस वाटर रिक्वायरमेंट, यहाँ पे सिंचाई की बहुत ही कम आवश्यकता पड़ती है इस वैरायटी में। या उन किसान भाइयों के लिए बहुत ही परफेक्ट वैरायटी है जिनके पास सिंचाई का साधन अच्छी तरीके से उपलब्ध नहीं है। जैसे आपके पास कम सिंचाई का साधन है तो आप इस वैरायटी को लगा सकते हैं। आप कम एरिया वाले सिंचाई के एरिया में रहते हैं तो आप इस वैरायटी को ज़रूर लगाएं। दूसरा दोस्तों, यह वैरायटी बहुत ही फिट हो पड़ती है, यानी कि बहुत ही अच्छी होती है। जो किसान भाई dhan ki kheti करने के बाद सरसों की फसल, गेहूं की फसल, मटर की फसल या सब्जी की फसल लगाना चाहते हैं अगैती में, तो यह उनके लिए बहुत ही परफेक्ट मानी जाती है। उसके अलावा दोस्तों, यह वैरायटी सबसे कम दिन में तैयार होती है, इसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता देखने को मिलती है, अच्छा मार्केट में रेट मिलता है और इसका जो उत्पादन होता है वो भी देखने को ज़्यादा मिलता है। अभी तक हमने आपको दोस्तों जो भी वैरायटी बताई है उन सभी में से सबसे ज़्यादा उत्पादन दोस्तों आपको एराइज ए जेड चौरासी तैंतीस का देखने को मिला है। दोस्तों, इसका उत्पादन आपको आपको 25 से 30 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से देखने को मिलता है। एराइज बोल्ड का उत्पादन जो है दोस्तों वह 20 से 25 क्विंटल देखने को मिला है। और हमारा जो यह आखिरी वैरायटी है एराइज पैंसठ जीरो आठ, दोस्तों इसका उत्पादन आपको 15 से 20 क्विंटल प्रति एकड़ देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यह कम दिन की वैरायटी है इसलिए इसका उत्पादन थोड़ा कम होता है, लेकिन जो भी किसान भाई अगली फसल अगैती लेना चाहते हैं, रबी की फसल सरसों गेहूं की, तो उनके लिए ये बहुत ही परफेक्ट होती है। इसमें सिंचाई भी कम लगती है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। किसान भाइयों, आज की हमारी आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोई बात ना समझ में आई हो तो कमेंट करके पूछ भी लीजिएगा और किसी अन्य वैरायटी के बारे में आप जानकारी चाहते हैं तो हमसे ज़रूर पूछें।